गुजरात के अरवली के बाइट के रामोस गाम से गिरफतार बंगलदेशी युवक का मामला पतचला की बंगलदेशी से युवक बिना भीता और पासपोर्ट के दाखिल हुआ था गभी मिरामोस की गाम की एक लड़की और एक बंगलदेशी युवक के साथ काम करने का खुदासा हुआ था जांच में पता चला की युवक लड़की से मिलने आये था संदिक धरकतों पी चलते स्थादने लोगों ने युवक को तरंद पोलिस के हवाले कर दिया मोबाइल सर्च करने पर भारत की खलाप एक टेक्स्ट मिला पोलिस वड़ा श्यपाली बर्वाल ने प्रेस कंफरेंस कर पूरी चांच की जानकारी थी ग्यारा तारिक के रोज जब हमारी सोजी की टीम रूटीन पेट्रोलिंग कर रही थी बायड में जब हमारे खानगी बात्मिदार से ये बात्मी मिली कि वात्रक के पास जो पेट्रोल पंप है महां कोई शंकास्पद आत्मी चेक्स टीशर्ट में घूम रहा है और ये बात्मी मिलते ही एसोजी की टीम लेड बाई एसोजी पीएसाई जी आर चौदरी महां पहुचे बांगलादेश का नागरिक है एवं सुल्ताना बानू करकर एक जो रमोस गाउं की रहने वाली जो एक महिला है उसके टच में आकर उससे जान पहचान होने के कारण वो यहां आया था और उसी के साथ उसके घर में रह रहा था इसकी इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है पूरा जो रूट है वो बाक्ट्राक कर रहे हैं हम जो लांड रूट है उसकी भी हम पूचपरज जो अक्यूस्ट है उसके साथ कर रहे है चुकि है माटर नाशनल सक्यूरिटी का है एवं यह बांगलादेश का नागरिक है और इसके पास अभी कोई वैलिड वीजा नहीं है इंडिया का इसलिए जो नाशनल एजेंसी को जान कर दी गई है और उनके आने के बाद जो जो जोईंट इंटरोगेशन होगा उसके और जल से जल जैसे आएंगी फिर जोईंट इंटरोगेशन किया जाएंगी महिला के संपल के कैसे आता सब जान जाए है यह इंविस्टिगेशन